प्यारी साध संगत जी, radhaswami. कुटुंब परिवार मतलब का बिना धन पास न आए। गुरु गोविंद सिंह जी का दरबार लगा हुआ था, सिक्खी का मजमून चल रहा था। गुरु साहब ने कहा कि गुरु का शिष्य कोई कोई है, बाकी सब अपने मन के गुलाम हैं या स्त्री और बच्चों के गुलाम हैं। एक शिष्य को अंजवाते हुए जो अपने आप को बड़ा भक्त जाहिर करता था, कहने लगे कि हमें कपड़े के थान की ज़रूरत है। शिष्य ने अगले दिन दरबार में हाजिर करने का वायदा किया। जब माथा टेक कर वह शहर गया और कपड़ा खरीद कर घर लौटा तो उसकी स्त्री ने पूछा, यह कपड़ा कैसा है? उसने उत्तर दिया कि गुरु साहब के लिए खरीदा है, कल इसे दरबार में देना है। वह बोली, यह तो मैं नहीं दूंगी, बाल बच्चों के लिए ज़रूरत है, कपड़ा बहुत अच्छा है, गुरु साहब के लिए और ले आना। उसने कहा, दुकानदार के पास तो यही एक थान था, इसके साथ का और कपड़ा नहीं है। इस पर वह बोली, तब तो मैं इसको ज़रूर रखूँगी। उसने पूरी कोशिश की, लेकिन स्त्री के सामने उसकी एक न चली। उसने यह कहकर टाल दिया कि गुरु साहब को क्या पता है, कल जब पूछेंगे तो कह देना कि अभी पसंद का कपड़ा नहीं मिला। वह चुप हो गया। अगले दिन जब दरबार में गया तो गुरु साहब ने पूछा, कपड़ा लाए हो? बोला, जी नहीं, अभी नहीं मिला। शिष्य अपने गुरु को तन और धन दोनों सौंप देता है, लेकिन मन का सौंपना बहुत मुश्किल है। अगर गुरु को मन सौंप दे तो गुरुमुख बन जाए। मन बेचे सतगुर के पास, तिस सेवक के कारज रास। जो गुरु का भक्त है वह चाहे कैसा भी है, लेकिन गुरु उसको नरकों में नहीं जाने देता।
जब राजा जनक स्थूल शरीर को त्याग कर अपने धाम की ओर जा रहे थे, रास्ते में क्या देखते हैं कि नरकों में जीव जल रहे हैं और चीख पुकार कर रहे हैं। उन्होंने यमदूतों से पूछा, इन्हें यातनाएं क्यों दी जा रही हैं? कोई जवाब न पाकर धर्मराज से पूछा कि इनका छुटकारा कैसे हो सकता है? धर्मराज ने कहा कि अगर कोई महात्मा अपने नाम की कमाई दे तो आज़ाद हो सकते। राजा जनक ने वहाँ ढाई घड़ी के तप का फल दिया और तब वह जीव नरक से आज़ाद होकर मृतलोक में आ गए और उन्हें मनुष्य जन्म मिला।